मैम, चॉकलेट सॉस कातम हो गई तो क्या हुआ? मैं ब्राउने विद आइस क्रिम कैसे खाऊ अरे बना लो अपने अब कैसे? तब तक मेरी आइस क्रिम भी पिगल जाएगी अरे बेवकूफ सरफ पांच मिर्ट में बनती है चॉकलेट सॉस और इंग्रेडियन्स वो भी बस पांच अकांशा को खानी है आइस्ट्रीम एंद ब्राउनी विद चॉकलेट सॉस और लीचे चॉकलेट सॉस हो गई खतब अब क्या किया जाए? चलिए पांच मिनट में बनाते हैं हम अपनी चॉकलेट सॉस और बहुत असानी से तो उसके लिए मैं क्या करूँगी? पहले हाफ कप में वाटर ले लूँगी और इस आधा कप पानी में मैं आधी कप चीनी भी आड़ कर दूँगी चीनी और पानी इसको अब हम पका लेंगे ताकि शुगर जो है वो कम्प्लीटली डिजॉल्व हो जाए जैसे ही शुगर इसमें डिजॉल्व होगी मैं इसमें आड़ कर दूँगी एक कोटर कप दाख कोको पाउडर and I am just going to mix this in इसे अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि कोको पाउडर पूरा का पूरा इस सिरप में डिजॉल्व हो जाए so once this is completely dissolved क्या करेंगे हम लेंगे quarter cup पानी और इस quarter cup पानी में आड़ करेंगे बस half teaspoon corn flour इसे भी अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और अब इसे अपनी सिरप में आड़ कर देते हैं mix this in and let this cook once you see this getting a nice glossy appearance बस gas को करते हैं बंद और इसमें आड़ करते हैं हम एक टी स्पून वनला एसे इसे इसमें अच्छे से mix कर दीजे हो सकता है अभी आपको देखने से लगे कि मेरी चॉकलिट सॉस तो बहुत रनी है लेकिन रुके जनाब इसे थोड़ा सा ठंडा हो जाने दीजे जैसे जैसे यह थंडी हो जाएगी न यह एकदम थिक हो जाएगी अकांशा तयार हो गई तुम्हारी चॉकलिट सॉस तो यह लो भाई अब तुम आराम से इंजोई करो अपनी ब्राउनी विद आई स्क्रीम और चॉकलिट सॉस बस पांच मिनट में हो गई ना तैयार यह भी तो यह पांच मिनट वाली चॉकलिट सॉस की अगर रेसिपी आपको आई पसंद तो प्लीज कॉमेंट करके मुझे जबूर बताईएगा और हां लाइक करना तो बिलकुल मत भूलिएगा अगर आप यह बेल आइकन दबाते हैं तो मेरी हर नई रेसिपी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचेगा तुरंद